नमस्कार दोस्तों, आज कबीरदास जी की एक पोएम को पढ़ते हैं और समझते हैं। समझना थोड़ा कहना अतिशयोक्ति होगी क्योंकि ये कविता जो है इसको समझा जा ही नहीं सकता, सिर्फ महसूस किया जा सकता है। कविता का शीर्षक है सखियाँ वो घर सबसे प्यारा। सखियाँ वो घर सबसे न्यारा, जहाँ पूर्ण पुरुष हमारा। जहाँ नहीं सुख दुख, साँच झूठ नहीं, पाप न पुण्य पसारा। नहीं दिन रैन, चाँद नहीं सूरज, बिना ज्योति उजियारा, सखियाँ वा घर सबसे प्यारा। तो कबीरदास जी भगवान कृष्ण का जो स्थान है या फिर पूर्ण पुरुष जो हैं, जो भगवान हैं, उनके जो स्थान है उसकी व्याख्या कर रहे हैं और बता रहे हैं। नहीं तह ज्ञान ध्यान नहीं जप तप, वेद कितेब न बाणी, करनी धरनी रहनी गहनी, ये सब जहाँ हिरानी। सखियाँ बाघर सबसे प्यारा, जहाँ पूर्ण पुरुष हमारा। तो ना करनी है, ना कुछ करना है, ना कुछ धरना है, ना रहना है, ना कुछ गहने हैं। घर धर नहीं अधर, न बाहर भीतर, पिंड ब्रह्मांड कछु नाही। पाँच तत्व नहीं है, गुण तीन नहीं तह, सखी शब्द न ताही। सखियाँ वा घर सबसे प्यारा, जहाँ पूर्ण पुरुष हमारा। तो पाँच तत्व नहीं है, तीन गुण सत्व रजस तमस जिससे सृष्टि की रचना होती है वो नहीं है। फूल न मूल बेली नहीं बीजा, बिना वृक्ष फल सोहे। ओहम सोहम अर्ध ऊर्ध नहीं, श्वास लेख न को है। सखियाँ वाघर सबसे प्यारा, जहाँ पूर्ण पुरुष हमारा। जहाँ पुरुष तहवा कछु नाही, कहें कबीर हम जाना। हमरे संग लिखे जो कोई, पावे पद निर्वाणा। सखियाँ वाघर सबसे प्यारा, जहाँ पूर्ण पुरुष हमारा। It's a beautiful poem and my interest और my attempt today has been just to introduce you with this poem. Om नमः शिवाय।